Hello students, good morning, myself Roby तो बच्चो आज श्टार्ट करने जा रहे हैं साइन्स का second chapter जिसका नाम है हमारा घर ठीक है बच्चो तो घर कितनी प्रकार की होती है और किस प्रकार से बढ़ना चाहिए यह सब हम इस chapter में discuss करेंगे ठीक है तो चलिए श्टार्ट करती है सुरक्षित रहनी के लिए हम सबी को घर की आवशकता होती है हमारा घर सर्दी, गर्मी, बर्सा, चोरों तथा जंगली जन्तूओं आदी से हमारी रक्षा करता है घर भिन-विन प्रकार के होती हैं, कुछ घर छोटे होती हैं जबकि कुछ घर बड़े होती है जबकि कुछ घर मिट्टी और तिनके से बनाई जाती है तो बच्चो घर की आवशक्ता हमारे लिए क्यों होती है सुरक्षित रहने के लिए ठीक है जो हमारा घर होता है वो हमको सर्दी, गर्मी, बर्सा तथा चोरों जंगली जन्तों और जानवरों से हमारी रक्षा करता है घर बिन बिन प्रकार के होते हैं जैसे कि कुछ घर छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं कुछ इट फत्रों से बनाई जाती हैं तो कुछ मिट्टी वा तिनकों से बनाई जाती हैं ठीक है बच्चो तो चलिए आगे हम पढ़ती हैं घरों को मुख रूप से दो बर्गों में बाटा गया है पहला दिया है कच्चे घर और दूसरा पक्के घर तो घर होते हैं बच्चो उनको कितने भागों में बाटा गया है दो घर पहले नमर पर कच्चे घर और दूसरे नमर पर पक्केगर थीक है रसाइड में दिया हुआ है एक box मैं बलू कलर से क्या आप जानते हैं गर्म छेत्रों में घरों की छते ओंची उनहें जाती जैसे जैसे कि घर में ठंडक रहें, तो इसके कारण जो घर में तंड़ी हो कि खतलु है, इसलिए जाती है बनाए जाती है तो इसके गारण क्यां हो्त है नामा दूट है in There ह待क्त, इसलिए नहीं डाता है कि बारे में पढ़ते हैं पहली हेडिंग क्या है हमारी कच्चे घर मिट्टी बांस घास फूस लकड़ी आदी से बने घर कच्चे घर कहलाते हैं कच्चे घर अपिक्षक्रत कम मजबूत होते हैं कच्चे घर अपिक्षक्रत कम मजबूत होते हैं कच्चे घर अधिकांसता गाउं में देखने को मिलते हैं तो बच्चो जो कच्चे घर होते हैं वो किस किस से बनाय जाते हैं मिट्टी बांस घास फूस लकडी आदी से बनाय जाते हैं ठीक है और ये कैसे होते हैं कम मजबूत होते हैं जो हमारे पक्के घर होते हैं उनसे अप एक शक्रत कम मजबूत हो और कच्चे घर हमको अधिकांस था कहां देखने को मिलते हैं गाउं में ठीक है वच्छो चलिए आगे दी हुई है नेक्स्ट हेडिंग पक्के घर पक्के घरों के बारे में पढ़ते हैं पक्के घर किस प्रकार से बनाया जाते हैं इट सीमेंट लकडी लोहे आदी से बने घर पक्के घर कहलाते हैं पक्के घर मजबूत और स्रक्चित होते हैं नगरों में अधिकांस घर इसी प्रकार के होते हैं तो बच्चों जो पक्के घर होते हैं, वो किसकि से बनाय जाते हैं, एत, सीमेंट, लकडी, लोहे, आदी से बनाय जाते हैं, और ये कैसे होते हैं, मजबूत होते हैं, ठीके? और मजबूत और स्रक्षित होते हैं और ये घर अधिकांसता कहां पर मिलती है नगरोवा सहरों में ठीक है बच्चो आगे दिया हुआ है नेक्स्ट आपने क्या सीका जो औरेंज कलर से हेडिंग बना कर दी हुई है आपने क्या सीका ठीक है अभी तक जो हमने पढ़ लिया उस तो जो खच्ची घर में हम प्रियोग में लेते हैं उन दो वस्तों के नाम लिखना है तो पहले नमर पर हमने लिख दिया मिट्टी और दूसरे नमर पर बास ठीक है बच्चो आगे दिया हुआ है नेक्स्ट कोश्चन पक्के घर के निर्मान में प्रियोग तो होने वाली कि अपनी दो बस्तों के नाम तो पहले नमर पर हम लिखेंगे इंट और दूसरे नमर पर सीमेंट ठीक है बच्चो समझ में आया आगे चलते हैं नेक्स्ट हैडिंग दे हुई है घर अच्छे घर की विशेस्ता है ठीक है बच्चो जो अच्छे घर होते हैं उनकी क्या-क्या विशेस्ता होनी चाहिए वो पढ़ते हम सबसे प्हेले दिया हुआ है हेडिंग हवादार ति दिसके लिए हम पढ़ते हैं एक अच्छा घर हवादार होना चाहिए इसमें बायू के आने जाने के लिए खिड़किया एवं रौसंदान होने चाहिए तो बच्चो अच्छा घर किस परकार से होना चाहिए उसमें हवा होने अच्छा घर हवादार होना चाहिए हवा आने के लिए और जाने के लिए उसमें क्या होनी चाहिए खिड़किया होना चाहिए ठीक है बच्चो आगे चलते हैं हम next page पर नाली की विवस्ता दूसरी heading क्या दी हुई है बच्चो नाली की विवस्ता एक अच्छे घर में गंदे पानी की निकासी की पून विवस्ता होनी चाहिए सबी नाली धकी हुई होनी चाहिए ताकि मच्छर एवं अन्य कीटों से बचाव हो सके इसके अत्रि अच्छे घर की क्या विशेष्टा होती है कि उसमें जो गंदा पानी होता है उसकी निकासी की या निकलने के लिए विवस्ता होनी चाहिए तीक है बच्चो जिस प्रकार से हमें इदर डाइग्राम में बनाकर दिया हुआ है यह बर्सा का पानी है वो अलग से निकल रहा है नालिया भी कैसी बनी हुई है ढकी हुई ठीक है बच्चो तो एक अच्छे घर की विशेष्टा होती है कि उसकी जो गंदा पानी है उसकी निकासी के अच्छे से विवस्ता होनी चाहिए तीक है आगे दिया हुआ है नेक्स्ट हेडिंग सुरक्षा विवस्ता एक अच्छे घर की दिवारें एवं दर्वाजे मजबूत होने चाहिए चट की दिवारें उची होनी चाहिए अत्वा उन पर ग्रिल लगी होनी चाहिए सभी दर्वाजे और खिड़कियां अच्छी तरह खुले एवं बंद होने बाले होने चाहिए तो बच्चो जो एक अ पाइपिंग की लाइन लगा देती है ना उसी को ग्रिल बोलती है ठीक है ग्रिल लगी होनी चाहिए और सभी दर्वाजे और खिड़किया अच्छी तरह खुलने एवंबंद होने वाले होने चाहिए ठीक है बच्चो आगे चलते हैं नेक्स्ट एडिंग दी हुई है हर्याली एक अच्छी घर में तता उसके आसपास पेड़ पौदे होनी चाहिए पौदी बायू को सुद्ध करते हैं और बातावरन को सुच बनाती हैं तो बच्चो जो अच्छी घर की क्या विशेस्ता होनी चाहिए कि उसके आसपास और घर के अंदर या आसपास क्या होनी चाहिए पेड़ पौदे होना चाहिए ठीक है अगे चलती है next heading दी हूई है सुच्छता सूच्छता की बारे में पढ़ते हैं एक अच्छा घर साफ सुत्रा होना चाहिए घर को साफ रखने के लिए कुछ प्रत्न करने आवश्यक हैं जैसे पहले नमर पर दिया हुआ है घर में पृति दिन जाड़ू और पहुंचा लगाना चाहिए ठीक है बच्छों आगी दिया हुआ है बॉस बैसिन इसनान ग्रे और स्वाचाले पूर्ण रूप से साप होने च जिसमें हम सौच के लिए जाती है ठीक है बुक्या होने चाहिए पूर्ण रूप से साप सुत्रे होने चाहिए आगे दिया हुआ है नेक्स्ट हैडिंग मच्छरों एबं अन्हानी कारक कीटों को नश्ट करने के लिए कीट ना सक दवाईयों का प्रियोग करना चाहिए तो इसके लिए हमको नेक्स्ट पेज पर जाना होगा नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है चीजों को प्रियोग करने के बाद उन्हें यथावत रख देना चाहिए तो हमारे घरों में पर्दे लगे होते हैं और जो बैट पर चादर विची रहती है उनको कैसे नियमेत रूप से दुलनी चाहिए ठीके बच्चो आगे दिया हुआ है नेक्स्ट फण दर्वाजयों आदी की नियमेत रूप से जहार्ड पॉंच होनी चाहिए इसको के मारे आप्णपण दलबंध रूप कोड़े कुड़ दान में डालना चाहिए जो हमारा कूरा करकर होता है उसको किसमें दालना चाहिए बच्चो ढके हुए कूडे दान में ठीक है? और इसको इदर उदर इदर नहीं फैकना चाह vaccinated आगे दीया हुआ है याद रखने योग की बातिों याद रखने योग बातों में फर्ष्ट दिया हुआ है घर सर्दी गर्मी बर्षा चोरों तथा जंगली जंतुओं आदी से हमारी रक्षा करता है ठीके बच्चों घर हमारी किस किस से रक्षा करता है सर्दी से गर्मी बर्षा चोरों तथा जंगली जंतुओं से आगे दिया हुआ है next point कच्चे घर मिट्टी बास घास पूस आधी से बनते हैं कच्चे घर अधिकांस्ता गाउं में देखने को मिलते हैं ठीक है बच्चो next point दिया हुआ है पक्के घर इत सीमेंट लकडी लोहे आधी से बनते हैं नगरों में अधिकांस्ता इसी पिरकार के पक्के घर होत खिड़क्यां एवं रौशन दान होनी चाहिए आगे दिया हुआ है next point हमें अपने घर की प्रती दिन सफाई करनी चाहिए ठीके बच्चों तो ये कुछ याद रखने योग बातें थी जो complete होती है आगे दिया हुआ है हमें अभ्यास प्रिश्न तो कुछ अभ्यास प्रिश्न दिये हुए हैं जिनको हम सॉल्व करते हैं फर्ष्ट नम्मर पर दिया हुआ है का नम्मर पर सही बिकल्पर सही कर्षिन लगाए तो बच्चों यहां पर हमको तीन आप्सन मिलेंगे जिसमें हमारा जो सही आप्सन होगा उस पर हम राइट का निशान लगा देंगे तो पहल प्रेश्ण है सुरक्चित रहने के लिए हम सभी को किसकी आवश्यक्ता होती है नम्मर एक घर की नम्मर दो भोजन की नम्मर तीन सोनी की तो सुरक्चित रहने के लिए हम सभी को किसकी आवश्यक्ता होती है बच्चों घर की जो हमारा पहला option है वो सही है तो उसके आगे हम right का निशान लगा देंगे ठीक है आगे चलते हैं next question दिया हुआ है पक्के घर बने होते हैं नमर एक eat cement से, नमर दो मिट्टी गांसपूर से, नमर तीन इंसाभी से तो जो पक्के घर होते हैं वो बच्चो किसे बने होते हैं eat cement से तो हमारा जो पहला option है वो सही हो जाएगा उसके आगे हम right का निशान लगाएंगे ठीक है आगे चलते है next दिया हुआ है थर्ड नमर पर एक अच्छा घर कैसा होना चाहिए नमर एक हवादार, नमर दू सच, नमर तीन दोनो तो अच्छा घर कैसा होना चाहिए वच्चो हवादार भी होना चाहिए सच भी होना चाहिए तो इसका right answer क्या हो जागा तीसरे नमर पर ये दोनो ठीक है तो हम तीसरे नमर के आगे right का निशान लगा देंगे आगे चलते हैं चौतिन नमर पर दिया हुआ है गाउ में अधिकांस घर कैसे होते हैं नमर एक पक्के, नमर दो कच्छे, नमर तीन, दो मंजिला तो गाउ में अधिकांस घर कैसे होते हैं वच्चो कच्छे तो जो हमारे second नमर का option है वो right हो जाएगा उसके आगे हम correct कर निशान लगाएंगे ठीके आगे दिया हुआ है पांचवे नमर पर हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए नमर एक साब, नमर दू गंदा, नमर तीन विखरा हुआ तो हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए बच्चो साब ठीके तो इसके जो पहला वाला option है, वो सही हो जाएगा उसके आगे हम right कर निशान लगाएंगे ठीके, आगे चलती है next page पर next page पर खाना मर पर दिया हुआ है उचित सब्द चुनकर रिक्त इस्तानों की पूर्ति कीजिए तो यहाँ पर कुछ हमें सब्दे दिये गए हैं जिन मैंसे हमें चुनकर खालिस्तानों में वर्णा है तो पहला खालिस्तान दिया हुआ है पक्के घर मजबूत और सुरक्षित होती है ठीके बच्चो तो जो हमारा पहला खालिस्तान है उसमें हम क्या वर देंगी शुरक्षित ठीक है आगे दिया हुआ है next दूसरे नम्मर का खालीस्तान कच्ची घर अधिकांस्ता काहाँ देखने को मिलते हैं बच्चो गाओं में तो मारा जो दूसरा खालीस्तान है उसमें हम क्या लिख देंगे गाओं में आगे दिया हुआ है next तीसरे नमर पर घर में उचित ववस्ता होनी चाहिए किसकी ववस्ता होनी चाहिए बच्चो प्रकास की तो जो हमारा तीसरा खालिस्तान है उस पर हम प्रकास लिख देंगे ठीके आगे दिया हुआ है फोर्थ नमर का घर साफ सुरक्षित एवं कैसा होना चाहिए वच्चो आराम दायक फोर्थ नमर का कॉश्चन था हमारा घर साफ सुरक्षित तता कैसा होना चाहिए आराम दायक तो इसमें जो फोर्ट नमर का खालिस्तान है उसमें हम क्या लिख देंगे आराम दायक, ठीके, आगे दिया हुआ है फिप्त नमर पर कच्ची घर, मिट्टी, बांस तता और किसे बनाए जाते हैं बच्चों, घास फूस से, ठीके, तो जो हमारे पांच भी नमर का खालिस्तान है उस पर हम लिख देंगे घास फूस ठीके बच्चों तो हमारी एक खालिस्तान कंप्लीट होते हैं आगे दिया हुआ है गा नमर पर सही कतन के सामने सही का तता गलत कतन के सामने गलत कच्छन लगाएं ठीके तो पहला कोश्चन है कच्छे घर अधिक मजबूत नहीं होते तो भी विल्कुल सही है इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे आगे दिया हुआ है फूर्ट नम्मर पर घर में गंदे पानी की निकासी के लिए उचित व्यवस्ता नहीं होनी चाहिए तो यह तो बिल्कुल गलत राइपे बच्चों होनी चाहिए तो इस पहल हम क्या लगाएंगे घलत का निशान ठीक रॉस लगा दिंगे आ गेदिया हुआ है फित नम्मर पर घर में प्रिति दिन जाड़ू गौना क्लाउन चाहिए तो तो बइल्कूल सही हुआ है इसके आगे हम राइत का चलते हैं, पहला प्रिश्न दिया हुआ है हमारा, घर हमारे लिए क्यों आवश्यक है, तो इसका उत्तर होगा बच्चो, सुरक्षित रहने के लिए हमें घर की आवश्यक्ता होती है, ठीक है, नेक्ट प्रिश्न दिया हुआ है अगला, घर कितने प्रकार के होती है, प्रते के नाम लिखिए तो बच्चो इसका उत्तर होगा घर 2 परिकार के होती है नमरें गच्छा घर नमर2 पके घर ठीक है पहले नमर 1 पर क्या हो जाएगा कच्छे घर और दूसरे नमर पर पके घर ठीक है जासे प्रिवला एक्षने लोहे आदी से मिलकर बनते हैं ठीक है बच्चों समझाया आगे दिया हुआ है नेक्स्ट प्रिश्ट फूर्थ नम्मर पर अच्छी घर की पांच विसिस्ताय लिखिए ठीक है अच्छी घर किस प्रकार सा होना चाहिए उसकी हमको पांच विसिस्ताय लिखनी है ठीक है तो उत नमर तीन एक अच्छे घर में गंदे पानी की निकाशी की पूर्ण व्यवस्ता होनी चाहिए नमर चार घर की दीवार एवं दरबाजे मचबूत होने चाहिए ठीक है वच्छो नमर पांच एक अच्छे घर में तथा उसके आसपास पेड़ पौदे होने चाहिए ठीक है वच गर को स्वच्छ रखने के लिए आवश्यक कोई चार कारे बताई तो हम अमारी घर को किस प्रकार से स्वच्छ रख सकते हैं उसके लिए हमें चार कारे बतानी है ठीक है बच्छो तो इसका उत्तर देखते हैं घर को स्वच्छ रखने के लिए आवश्यक चार कारे निम्ने है नमर एक घर में पिरती दिन जाड़ू और पहुचा लगाना चाहिए नमर दो बॉस बैसिन इसनान ग्रे और सौचाले पून रूप से साप होनी चाहिए बॉस बैसिन बच्चों मैंने बताया था क्या होता है हमारे वाश्रूम के बाहर लगा रहता है जिसमें हम हेंड बॉस करते हैं एक डलिया टाइप की बनी होती है जिसमें नल लगा रहता है ठीक है उसको बॉस बैसिन बोलते है इसनान ग्रे हमारा वाश्रूम होता है और सौचाले जिसमें हम सौच के लिए जाते है ठीक है बच्चों आगे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट परदे और चादरे नियमित रूप से धुलनी चाहिए ठीक है आगे दिया हुआ है फोट नमबर पर कूडे करकट इत्यादी को ढखके हुए कूडे दान में डालना चाहिए ठीक है बच्चों इस परकार से हम तब तक के लिए आप इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कीजिए और अच्छे से इस वीडियो को देखिए अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमको कमेंच करके बता सकते हैं ठीक है बच्चों थेंक यू